किसान भायों नमस्कार आप सभी का हमारे चैनल किसान अफिस महार्दिक स्वागत है आज की वीडियो हम बात करेंगे अरहर का सबसे ज्यादा नुक्तान पहुजाना जो कीट है इसको अरहर का फल शेदक बोलते हैं या इंगलिज में पॉट फ्लाई बोलते हैं यहां जो कीड अधोर दिखेंगे जिसके अंदर कीड़ा है जबकि वह बीट होता है वह क्या करता है कि जब फूल आता है और जलसे ही अरहर का पॉट निकलता है जो फली है निकलने लगता है फूल से उसी समय च्छेद कर देता है वह अंडा निकलकर उसी में बढ़ा होकर उसका जो लार् दालेंगे देखिये की दाना खराब हो रहता है इस परकार अगर आप इसमें कंट्रोल नहीं करेंगे मैंनेजमेंट नहीं करेंगे तो तो शाइस से सत्सार पर्षिशत तक आपका अरहर का फसल नुफ्शान होता है आँज की विडियो में हम बताएंगे कि ऐसा कौन सा दव दवा के इस्तेमाल करें जिसे कि आपका अरहर का दाना बिल्कुल भी पीड़ा ना लगे और तुरस्चित रहे और आपका उपज 100% तक मिले जिया किसान भाईओ यहां जब फूल आपका आज एक दो फली आने लगे उस स्थिति में आपको मार्केट में मिल जाएगा लेम्ड लेम्डा इस तरह से कई कंपनियों का दवा आता है उसको लेके आप जो भी आपको बिश्पाशनी दवा लगे उसका 30 ml बर्शी तंकी जो 15 लिटर वाला टंकी है उसमें 30 ml दवा को घोल तैयर कर इस्प्रे करना है और थाथ एक लिटर पानी में 2 ml दवा को मिलाकर इस्प्र करता क्या होता कि 15-20 ml इस्प्रे करते हैं लेकिन हम अरहर का पौधा इसमें 30 ml का इस्प्रे करना है इससे क्या होगा कि आपका चार पास दिन में यहां कीड़ा पूरा कंट्रोल हो जाएगा और भविश्य में मतलब इसमें कीड़ा नहीं आएगा अगर आप अरहर का खेति क करते होता है तो इसमें लगभग 20-25 संकी डग आपको एस्प्रे करना है अगर आपको मार्केट में कराटे एक लिटर का जो है तो लगभग 7 रुपे मिल जाएगा एक लिटर में आपका लगभग माल लिजिए 30 संकी डवा बनता है तो अगर 600-700 रुप खर्चा करेंगे एक परोग करके देखे रिजल्ट 100% अच्छा रिजल्ट रहेगा आपका अरहर कदाना पूरा पूरा पूश्ट रहेगा और उस पादन भी आपका बढ़ेगा हमारे तो जानकरिया आपको दिया गया किसान भी अच्छा लगा है वीडियो को लाइक कीजिए गा अगर आप तक ह मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत नहीं बाद